दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको क्या क्या बताऊंगा वो आप खुद समझ जाएंगे जब वीडियो को एंड तक देखेंगे। अगर आप इस वीडियो को अधूरा छोड़ के चले जाते हैं तो शायद आप वो नहीं जान पाएंगे जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। हालांकि थंबनेल देखकर आपके मन में बहुत सारे कंफ्यूजन चलते होंगे, तो बने रहें वीडियो पर एंड तक। तो यहाँ पे हम बिहार बोर्ड नोट कर लिए हैं और इस साइड में हम यहाँ पे CBSE board, UP board, I mean other board पे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहले हम बिहार बोर्ड पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, then इस पर डिस्कस करेंगे। आप बने रहें वीडियो एंड तक। तो देखिए यहाँ पे हमने सब्जेक्ट लिख लिया, लाइक सपोज कर लेते हैं आपके एग्जाम का जो सब्जेक्ट है वो हिंदी है। क्या है? हिंदी है। फिर मैथ है, साइंस है, सोशल साइंस है जो कि 10th class के स्टूडेंट जी काफ़ी ये सब पढ़ाई क्या करते हैं सब्जेक्ट, हाँ संस्कृत है, then एक हमारा यहाँ पे इंग्लिश है, ठीक है। तो सभी हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, आप बने रहिए वीडियो एंड तक, सब कुछ आपका कंफ्यूजन दूर करेंगे, सब कुछ आप सीख के जाएंगे। हाँ तो देखिए तो भैया आपके एग्जाम में कितना अंक पूछे रहता है? 100 अंक का रहता है, 100 मार्क्स का पूछा जाता है आपका एग्जाम में, लाइक आप जो कि ऑलरेडी जानते हैं। मैथ में बात करें, मैथमेटिक्स भी हमारा 100 नंबर का रहता है, जो आप ऑलरेडी जानते हैं, पहले से जानते हैं। अगर हम साइंस की बात करें तो यहाँ पे 10th class की बात करें, लाइक 10th class में रहता है कितना? 80 रहता है। कितना रहता है? 80 रहता है। बट इसमें 20 हमारा प्रैक्टिकल मिलता है स्कूल के द्वारा, एग्जाम भी होता है, कोई कोई स्कूल में एग्जाम नहीं भी होता है, ऐसे ही टीचर दे देता है 20 में से 18, 19, 17 या 20 दे देता है। अगर उसको रुपये दिए जाते हैं तो वो 20 भी दे देता है, ठीक है। तो कुल मिला के ये भी हमारा 100 हो गया, कुल मिला के ये भी 100 हो गया। ओके, सोशल साइंस भी सेम इसी तरह रहता है, ये भी हमारा 100 रहता है और इसमें 80 प्लस 20 रहता है। हो सकता है अभी आपको कुछ कुछ समझ नहीं आते होंगे या बहुत सारे स्टूडेंट को कुछ कुछ समझ आ भी रहे होंगे, तो बने रहे वीडियो पर अंत तक, सब कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। इसके बाद संस्कृत की बात करें तो भैया संस्कृत भी हमारा 100 नंबर का रहता है एग्जाम में, 100 अंक का रहता है। ओके, वहीं पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंग्लिश भी हमारा 100 नंबर का रहता है, बट यहाँ पे कुछ कंडीशन है, आप ध्यान से सुनिए हम क्या बोल रहे हैं। देखिए बिहार बोर्ड की बात करें, लाइक हम बिहार बोर्ड की पहले बात करें तो हमारे यहाँ पे 500, देखिए 100, 200, 300, 400, 500, ये 500 हो गया प्लस 100 इंग्लिश, तो टोटल कितना हो गया? लाइक हम यहाँ पे रफ कर रहे हैं, देखिए बिहार बोर्ड की बात करें तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा 500 हो गया, ठीक है। कितना हुआ? 500। ओके, ये प्लस हमारा ये वाला 100, तो यहाँ पे 100, टोटल कितना हो गया? लाइक टोटल हमारा कितना हो गया? टोटल 600 हो गया। बट क्या है, बट 600 का एग्जाम लिया जाता है, आप ध्यान से सुनिए, बिहार बोर्ड में 600 का एग्जाम लिया जाता है 10th class की बात करें तो, लेकिन नंबर जो काउंट किया जाता है वो सिर्फ 500 में से किया जाता है, वो सिर्फ 500 में से काउंट किया जाता है, because English का नंबर काउंट नहीं किया जाता है, ठीक है। इंग्लिश नहीं जुड़ा जाता, इंग्लिश एक्स्ट्रा मान लेता है बिहार बोर्ड ने 10th class की बात करें तो।
तो इंग्लिश हमारा काउंट नहीं होता है। बच्चे यहाँ पे 5 सब्जेक्ट है, 5 सब्जेक्ट में 100 100 टोटल 500 हो गया। 500 में से हमारा आप जितना लाते हैं वो हमारा होता है। अब बात करते हैं थोड़ा फर्स्ट डिवीजन की और पास की, ठीक है। पास की हम बाद में बात करेंगे, पहले फर्स्ट डिवीजन की कर लेते हैं, then other board पे भी डिस्कस करेंगे। आप बने रहें वीडियो पे अंत तक। I mean अगर आप बिहार बोर्ड से नहीं है तो बने रहें वीडियो पे अंत तक, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। हाँ देखिए, फर्स्ट डिवीजन की अगर हम बात करें तो 100 में अगर आप 60 लाते हैं तो ये हमारा फर्स्ट डिवीजन हो जाता है। सपोज अगर आप 60 ना ला पाए, मतलब 60 नहीं लाए तो कितना लाए, 55 लाए। मान लेते हैं आप 100 में से कितना लाए, 55 लाए, और इसमें आप 100 में से ला लिया 65, तो हो गया भैया माइनस हो गया, ठीक है। इधर 5 कम हुआ तो इधर 5 ज्यादा हुआ, समझ रहे हैं ना। इधर हमारा 5 माइनस हुआ तो इधर 5 प्लस हुआ, तो टोटल मतलब माइनस हो गया, एक तरह से मेकअप हो गया। तो कुल मिलाकर हम ये कह रहे हैं कि अगर आप मतलब फर्स्ट डिवीजन के लिए इसमें 60 लेना होता है, फिर इसमें 60 लेना होता है, इसमें 60, तो इस तरह से 300 आपको लेना होता है फर्स्ट डिवीजन के लिए। अगर आप इसमें मान लो भैया साइंस में आप कितना लाए, 40। अच्छा, इस पर भी बात करेंगे कि 80 में अपने से कितना लेना होता है, क्योंकि ये तो प्रैक्टिकल भी रहता है ना, तो 80 में खुद से अपने से कितना लाएं जो कि पास करें, क्योंकि इसमें भी बहुत सारा बच्चा फेल करता है। हाँ, इन दोनों में फेल करता है बहुत सारा, तो ये हम बात करेंगे, ठीक है, बहुत सारे बात करेंगे, आप बने रहे वीडियो पर अंत तक। तो फिलहाल हम ये देख रहे हैं कि मान लीजिए आप इसमें से 60 में से इसमें से 60 ना लाएं, 40 से लाएं, कितना लाएं, 40 लाएं, तो इसमें से आपको कितना लाना होगा, मतलब इसमें से आप मान लीजिए 50 लाएं, ठीक है, तो इसमें मतलब किसी में आपको 10 ज़्यादा, किसी में 10 कम, इस तरह होते रहता है। हो सकता है आपका किसी का यहाँ पे 40 आता है तो इसमें किसी का 50 आता है, तो देखो हमको कितना कम रहा, 60 में से ये 20 कम रहा, ये 10 कम रहा, टोटल 30 कम रहा माइनस करने के लिए। तो हो सकता है इसमें आप कितना ला लें, 80 ला लें, इसमें 80 या 70 ला लें, इस तरह। तो कुल मिलाकर आपका 300 आ रहा है 5 सब्जेक्ट में से, ये 5 में से अगर आपका 300 आ रहा है ऐड करने पे, तो आप फर्स्ट डिवीजन माने जाएंगे। वहीं अगर हम CBSE exam की बात करें तो ये क्या करता है, CBSE board क्या करता है, लाइक ये जो है ना, ये इंग्लिश का काउंट करता है, ये इंग्लिश का भी काउंट करता है, ये टोटल कितना 6 सब्जेक्ट का काउंट करता है। टोटल इसके पास कितना हो गया, इसके पास टोटल हो जाता है हमारा पास 600, ठीक है। बिहार बोर्ड की बात करें तो वो 500 में काउंट करता है नंबर, बट ये 600 ले लेता है because English का भी काउंट करता है, तो 600 हो जाता है इसका कुल मार्क्स। अब बात करते हैं बिहार बोर्ड प्रत्येक सब्जेक्ट में पास कितने नंबर से करता है, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट जी के मन में डाउट रहते हैं। तो आप ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, हम बिहार बोर्ड की भी बात कर रहे हैं, फिर इस पर भी करेंगे, अदर बोर्ड पे भी हम बात करेंगे, पहले बिहार बोर्ड की चर्चा कर लेते हैं। देखिए ध्यान सुनिए, बिहार बोर्ड Matric परीक्षा में पास होने के लिए छात्रों को हर विषय में 100 में से 30 मार्क्स हासिल करना जरूरी है। लेकिन अगर कोई छात्र 30 अंक भी पाने में असमर्थ है तो उसे Bihar board grace marks policy के आधार पर पास कर दिया जाता है।
तो ये तो रहा बिहार बोर्ड की बात। बिहार बोर्ड कितना करता है, 30% चाहिए इसको प्रत्येक सब्जेक्ट में, I mean 30 होना चाहिए कम से कम। अगर 30 नहीं ला सकता है तो उसको ग्रेस मार्क्स देके पास कर दिया जाता है, ठीक है। अगर उससे भी कम रहता है, ज़्यादा कम रहता है, ग्रेस मार्क्स नहीं लग सकता, जैसे 19-20 लाया 30 ना लाने के बजाय, तो उसमें ग्रेस मार्क्स नहीं दे सकता, तो उसको कंपार्टमेंट एग्जाम देने के लिए भेज दिया जाता है। लेकिन अदर बोर्ड में ऐसा नहीं है, अदर बोर्ड में ऐसा नहीं है। सीबीएसई बोर्ड की अगर हम बात करें तो सीबीएसई 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा में पास होने के लिए हर विषय में, ध्यान सुनिए, हर विषय में 33% अंक प्राप्त करने होंगे। जी हाँ, 30 नहीं बल्कि 33% प्राप्त करने होंगे। I mean theory, practical परीक्षा और आंतरिक परीक्षा, जो ये तीनों मिलाकर छात्रों को कम से कम 33% लाने होंगे, ठीक है। प्रैक्टिकल मिला के या फिर जैसे भी, लेकिन 33% लाने होंगे सीबीएसई बोर्ड। ठीक वहीं अगर हम बात करें यूपी बोर्ड की, तो यूपी बोर्ड में 10वीं क्लास के छात्रों को पास होने के लिए 100 नंबर में से कम से कम 33 नंबर चाहिए, या यदि इनसे कम नंबर लाते हैं तो उसको कंपार्टमेंट के लिए भेज दिए जाते हैं, उसको फिर से उस विषय के एग्जाम देने होते हैं। बिहार बोर्ड ग्रेस मार्क्स देते हैं और सीबीएसई और यूपी बोर्ड ये सब ग्रेस नहीं देते हैं। अब बात करते हैं ये 80 नंबर जो कि साइंस, हमारा सोशल साइंस, ये 80 नंबर होता है। 80 नंबर में से खुद से कितना लाना होता है, ठीक है, क्योंकि 80 नंबर हमारा खुद से लाना होता है ना, इसका परीक्षा होता है और 20 तो प्रैक्टिकल दिया जाता है। तो 80 में से खुद से कितना लाऊं भैया पास होने के लिए, तो ध्यान से सुनिए कि 70 अंक, अगर हम 70 यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे 12th class में होता है सपोज that, तो 70 अंकों वाले सब्जेक्ट में कम से कम 23 लाना होता है, ठीक है, खुद से लाना होता है। और जबकि 80 की बात करें तो 80 अंकों वाले सब्जेक्ट में 26 लाना होता है, खुद से लाना होता है, प्रैक्टिकल एग्जाम को छोड़ छाड़ के, समझ रहे हैं ना। यदि आप इनसे कम नंबर लाते हो, I mean खुद से 80 में से 23 या फिर 26 से कम नंबर लाते हैं, 12 वाला 23 से, जिसको 70 रहेगा, जिसका 70 रहेगा वो 23 से, और जिसका 80 रहेगा वो 26 से कम नंबर लाते हैं, तब आपको बोर्ड की तरफ से कंपार्टमेंट एग्जाम दिए जाते हैं और आप फिर उस विषय का दोबारा परीक्षा देते हो।